नमस्कार, आप सबका मेरे channel bindaas cooking with ritu में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने बनाया है perfect combo chhole chawal। Chhole chawal सबको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। छोले कई तरह से बनाए जाते हैं। छोले भटूरे के साथ काले रंग के चने बनाए जाते हैं, काबुली चने भी बनाए जाते हैं, लेकिन छोले चावल में जो हल्दी वाले छोले होते हैं उनका कुछ अलग ही स्वाद आता है। मैंने 200 ग्राम चने चार से पाँच घंटे के लिए भिगो दिए थे। देखिए ये बहुत ही अच्छी तरह से भीग गए हैं। अब मैं इन्हें कुकर में डाल के उबलने के लिए रख दूंगी और उबलने के लिए मैंने इसके अंदर आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी भी डाल दी। छोले मसाला बनाने के लिए मैंने एक टीस्पून साबुत धनिया, हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून सौंफ, वन फोर टी स्पून काली मिर्च, दो से तीन साबुत लाल मिर्च, दो तीन कड़ी पत्ते लिए हैं, हाफ मैंने जायफल लिया है और एक इंच मैंने इमली का टुकड़ा लिया है। हाँ जी, हम इमली के टुकड़े को सारे मसालों के साथ भून लेंगे और इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। जब सारे मसाले अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन होके भुन जाएंगे और ठंडे हो जाएंगे तब हम इसके अंदर हाफ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी, एक टीस्पून नमक और हाफ वन फोर टी स्पून हम इसमें काला नमक मिला के रख देंगे और इसे अच्छी तरह से पीसेंगे। देखिए कितना अच्छा रंग का मसाला बनकर तैयार हुआ है और ये परफेक्ट उतना ही मसाला है जितना हमें इन छोलों के लिए चाहिए। ना तो ये बचेगा और वैसे भी जो हम ताज़ा मसाला पीसते हैं उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब मैंने कढ़ाई के अंदर चार से पाँच बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है, वन फोर टी स्पून मैंने हींग, हाफ टी स्पून जीरा डाल दिया है। हींग जीरा फ्राई होने के बाद हम दो मीडियम प्याज जो मैंने बहुत बारीक काट कर रखे थे वो ऐड कर दूंगी। जब प्याज थोड़े भुन जाएंगे तो हम इसके अंदर दो से तीन टेबल स्पून अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल देंगे। और जब सारा मसाला भुन जाएगा तब हम उसके अंदर जो मसाला हमने पीस कर रखा है उसे मिला देंगे और बहुत ही अच्छी तरह से भूनेंगे। मसाला बहुत ही अच्छा और चटपटा बनाएं। और अब हमें इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, हमने नमक तक जो है पीसने के समय डाल दिया था। अब हम इसके अंदर तीन बड़े टमाटर जिनकी मैंने प्यूरी बनाकर रख ली थी वो ऐड कर दूंगी। प्यूरी बनाने के लिए मैं हमेशा दो लोकल टमाटर यानी खट्टे देसी टमाटर और एक सलाद वाला टमाटर लेती हूँ। सलाद वाले टमाटर से इसमें रंग बहुत अच्छा आता है और प्यूरी भी गाढ़ी बनती है। इतने मसाला भुन रहा है, हम अपने छोले देख लेंगे। छोले बहुत ही अच्छी तरह से उबलकर तैयार हो चुके हैं। अब सारा मसाला बहुत अच्छी तरह भुन जाने के बाद हम छोले इसमें पलट देंगे और हल्के हाथ से थोड़ा सा दबाएंगे ताकि इसे थोड़े ये थोड़े मैश हो जाए और अच्छी तरह से सारा मसाला चनों के अंदर मिक्स हो जाए। और हम एक गिलास के लगभग पानी इसमें और डाल देंगे। उबाल आने के बाद हम इसे अच्छी तरह से ढककर रख देंगे और पंद्रह बीस मिनट हमें इसे इसी तरह से पकाना है और हमारे जो हल्दी वाले चने हैं वो बनकर तैयार हो जाएंगे। इतनी देर दूसरी गैस पर रख देंगे। इतनी देर हम चावल बना लेते हैं। चावल में मैं जीरा पुलाव बना रही हूँ। इसके लिए मैंने दो टेबलस्पून देसी घी लिया है और उसमें मैंने हाफ टी स्पून जीरा डाला है, दो तीन काली मिर्चें डाली हैं और दो तीन लौंग डाली हैं, साथ में दो हमने कड़ी पत्ते डाले हैं।
इस तरह से जीरा पुलाव बनाने से बहुत ही अच्छा स्वाद भी आता है और ये छोलों के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। सारा मसाले फ्राई हो जाने के बाद अब हम इसके अंदर चावल डाल देंगे। मैंने डेढ़ कटोरी चावल जो है वो भिगो कर रख दिए थे पंद्रह से बीस मिनट। ये बासमती चावल है और इसके अंदर मैं डेढ़ कटोरी और वन फोर्थ कटोरी इतना पानी डाल दूँगी, क्योंकि चावल भीगे हुए हैं, हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। एक बार हम हल्के हाथ से चलाएँगे और इसे बिल्कुल मीडियम, लो मीडियम फ्लेम के ऊपर, बिल्कुल हल्की गैस के ऊपर हम इसे ढककर रख देंगे। दस मिनट बाद हमारे चावल बिल्कुल अपने आप रेडी हो जाएँगे। इतनी देर हम अपने chhole देख लेते हैं। chhole बहुत अच्छी तरह से उबल रहे हैं और बहुत ही अच्छे परफेक्ट बनकर तैयार हो गए हैं। अभी इसमें चार से पाँच मिनट की कसर और है, मैं इसे दोबारा से ढककर फिर से इसी तरह से उबलने रख दूँगी। अब chhole हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हमें इसमें बस एक फ़ाइनल तड़का लगाना है। इसी तरह जो हमने चावल बनाए थे जीरा पुलाव, वो भी बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। देखिए अब हम इसे बहुत अच्छे बने हैं और हम इसे हल्के हाथ से धीरे-धीरे पलट देंगे। हमें इसे ज़्यादा ज़ोर से नहीं चलाना होता, नहीं तो चावल टूट जाएँगे और उनका कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। इस तरह हल्के हाथ से चलाइए और अब हम इसको फिर से ढककर रख देंगे। तीन चार मिनट में पुलाव बहुत बढ़िया रेडी है। अब मैं दो टेबलस्पून desi ghee एक छोटे फ्राइंग पैन में लूँगी और उसके अंदर चार पाँच कड़ी पत्ते ऐड कर दूँगी। आप चाहें तो कड़ी पत्ते की जगह कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं या आप इसके अंदर पुदीना पत्ता भी डाल सकते हैं। इन सब मसालों से अलग-अलग फ्लेवर आता है। हाफ टी स्पून मैंने देगी लाल मिर्च डाल दी और उस मसाले को मैंने सारा अच्छी तरह से छोलों के अंदर मिला दिए। बहुत ही अच्छे चटपटे और करारे chhole बनकर तैयार हैं। अब हम इसके अंदर हरा धनिया मिलाएंगे। इस तरह से हमारे chhole चावल बनकर तैयार हैं। अब बस हम इन्हें सर्व कर देंगे। सर्व करने के लिए आप एक बाउल के अंदर chhole रख देंगे और एक बाउल के अंदर हम अपने जीरा पुलाव परोस देंगे। साथ में आप सलाद के लिए कुछ भी काट सकते हैं जो आपको पसंद हो। बहुत ही अच्छे chhole बनकर तैयार हैं। बहुत करारे और चटपटे chhole चावल बनकर तैयार हैं। ये एक कंप्लीट फूड है और बहुत हेल्दी फूड भी है। इसे बाज़ार जाकर खाने से अच्छा हम इसे घर में बहुत ही आराम से बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस करें। अगर आप मुझे मेरी रेसिपीज़ के बारे में कुछ सुझाव देना चाहते हो या कोई ऐसी रेसिपी जो आप मुझसे बनवाना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर सजेशन दे सकते हो। मैं समय मिलते ही और उस पर विचार करूँगी और उसे अपनी तरफ से बहुत अच्छे से अच्छे बनाने की कोशिश भी करूँगी। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप सबका दिन बहुत बहुत शुभ हो।